नवाशकार दोस्तों आपका स्वागात है एयायो मुष्टी में हम सभी ने बच्पन से सुना है कि भगवान महादेव के तीन आख होते हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि भगवान महादेव की तीसरी आख का राज क्या है तो हमारी इस वीडियो को बुरा जरूर देखना वैसे तो भगवान शिफ के कई नाम है लेकिन महादेव ये नाम लोगों के दिल और दिमाग में बसता है महादेव की पूझा न किबल मानव बलकि दानव भी करते हैं महादेव को देवों का देव भी कहा जाता है और महादेव की तीसरी आग का वर्णन एर जगा देखने को मिलता है तो चलिए आईए जानते हैं कि महादेव की तीसरी आग का रहस्य क्या है सौर्व प्रतम पूझनिय भगवान शिफ के कई नाम है उन्हें भारत के हजारों मंदिरों में पूझा जाता है महादेव के बारे में सबसे विचित्तर बात ये है कि उनके मस्तिक पर स्थित उनके तीसरी आख कि ये भगवान महादेव का कोई चमतकार है अगर क्या है इस तीसरी आख का रहस्य दरसल बात यह है कि भगवान शिप के तीसरी आग शिप जी का कोई अत्रित अंग नहीं है बलकि यह दिव्वे दृष्टी का प्रतीक है यह दृष्टी आत्म ग्यान के लिए बहुत जरूरी बताए गई है महादेव के पास ऐसे दिव्वे दृष्टी का होना कोई आम बात नहीं है महादेव की चबी उनके तीसरी आग को और भी जादा प्रवाव साली बताती है तो सबसे पुरानिक वेद रिक वेद में जीवन का सार बताए गया है वेदों में कहा गया है कि ब्रह्मा ही परम चेतना है यही अतरवेद कहता है कि आत्मा ही ब्रह्मा है हमारे पुरानिक कताओं में हरर महादेव का अर्थ है हर किसी में महादेव अर्थात शिवी दूसरा अर्थ है अर्थात शिव सभी के दोश हर लेते है जैसे कि हम सब जानते हैं कि महादेव की तीसरी आग के संदर में जिस एक कता का सुवर अधिक सिखर होता है वहे कामदेव को शिव द्वारा अपनी तीसरी आग से भस्म कर देने की कता कामदेव याने की प्राण के देव था उन्होंने पाप किती द्वारा भगवान महादेव को लुभाने और प्रभावित करने की कोशिश की थी शिव ने अपनी तीसरी आँ कोली उससे निकली दिव्वे अगनी ने कामदेव को जला कर भश्म कर दिया सचाई ये है कि ये काता प्रथमिक है जो ये दर्शाती है कि कामदेव हर मनुष्य के भीतर वास करता है पर यदि मनुष्य का विवेक और प्रग्य जागरी दो तो वो अपने भीतर उटरे अवंचित काम की तेजना को रोक सकता है और उसे नश्ट कर सकता है तो दोस्तों ये ता महादेव की तीसरी आग का रहस्य है अब उमीद करते हैं कि आपको अमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आये होगी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और इसी वीडियो से जुड़े रहने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में